तो अभी हम बात करेंगे कितने अलग-अलग तरीके के कैंपेन्स होते हैं फेसबुक में और कौन से कैंपेन को आपको फोकस करना है। अलग-अलग तरीके के कैंपेन जो है मैं आपको बेसिक समझाऊंगा, यहाँ पे डिटेल्स में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि डिटेल्स में इट्स नॉट वेरी रेलेवेंट. और ये कोर्स हमने स्पेसिफिकली टीचर्स और जो कोचिंग सेंटर चलाते हैं, जो ट्रेनर्स होते हैं उनके लिए बनाया ताकि आप शॉर्ट में पूरा आपसे जो मतलब आपके लिए रेलेवेंट जो है वो आप सीख सकेंगे। तो यहाँ पे अगर आपको ऐड चलाना है, जब फेसबुक पे आप ऐड चलाते हैं, एड मैनेजर पे जाते हैं, तो आपको क्या देखने को मिलता है जब भी आप नया कैंपेन तैयार करते हैं। क्रिएट न्यू कैंपेन पे जब आप क्लिक करते हैं तो आपको क्या देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है क्योंकि अभी फेसबुक रिसेंटली अपना जो फॉर्मेट है ना उसने चेंज किया है। तो यहाँ पे उसने सिर्फ यहाँ पे छह चीजों को उसने फोकस किया है। It's very easy for us and it's very easy for you and very convenient for you, आपको दस चीजें नहीं सीखनी पड़ेंगी। तो यहाँ पे अलग अलग तरीके के कैंपेन ऑब्जेक्टिव होते हैं, यानी अवेयरनेस हो गया, ट्रैफिक हो गया, एंगेजमेंट हो गया, लीड हो गया, ऐप प्रमोशन हो गया, सेल्स हो गया। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, सेल्स यानी अगर आपका ई कॉमर्स का जो है, अगर आपका धंधा है, ठीक है, आप कोई प्रोडक्ट सेल करते हो तो सेल्स आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आप ऐप प्रमोट करते हैं यानी आप अपना ऐप सेल करना चाहते हैं या कुछ करना चाहते हैं, then this is a very good option. Awareness होता है, फॉर एग्जांपल अगर आप यूट्यूब चैनल को ग्रो करना चाहते हैं, अपने पेज को बढ़ाना चाहते हैं, अपने व्यूज़ को बढ़ाना चाहते हैं, अपने पेज के लाइक को बढ़ाना चाहते हैं, this is a very good option. Traffic मतलब आपके वेबसाइट पे अगर आप ट्रैफिक लेके जाना चाहते हैं, अपने अगर वेबसाइट बनाया है, बनाना चाहते हैं तो SkillYogi बना के देता है आपको, बहुत ही कम खर्च में पूरा कंप्लीट हम गाइडेंस देते हैं। तो हमारी टीम के साथ आप डेफिनेटली जुड़ सकते हैं। स्क्रीन पे दिए गए लिंक पे या हमारे वेबसाइट में जाके SkillYogi dot O R G पे जाके आप इसका जानकारी मिल सकता है। और आ जाता है एंगेजमेंट। एंगेजमेंट के अंदर क्या होता है, आप वेबसाइट के साथ भी एंगेज कर सकते हो और आप ऐप वीडियो के साथ भी एंगेज कर सकते हो, आप ई कॉमर्स के साथ भी एंगेज कर सकते हो। एंगेजमेंट मतलब होता है कि आपका जो ऑब्वियसली एंगेजमेंट बढ़ाना है, सिंपल है। और नेक्स्ट हो जाता है leads. Leads is where we focus. आपको फोकस करना है क्योंकि आपको लीड्स चाहिए, आपको हजारों करोड़ों स्टूडेंट, हाँ आपको ग्रो करना है, इट्स फाइन, बट आपका मेन जो है ट्यूशन, आप ट्यूशन के लिए स्टूडेंट चाहिए, कोचिंग के लिए स्टूडेंट चाहिए, ट्रेनर अगर आप हैं, कोर्स अगर आप सेल करना चाहिए तो उसके लिए आपको स्टूडेंट चाहिए। तो यहाँ पे आप वन टू वन इंटरेक्शन करना चाहते हैं, that's why you have to focus और rather you will be focusing on the lead part. तो लीड पार्ट में क्या हो जाता है कि आप यहाँ पे कांटेक्ट करते हैं तो ये कैंपेन आपके लिए रेलेवेंट होता है और इस, इस कोर्स में हम इसी के ऊपर फोकस करते हैं। तो जब भी आप लीड पे क्लिक करते हैं तो आपके पास क्या ऑप्शन होता है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं कॉल के माध्यम से, Whatsapp के माध्यम से, या अपने वेबसाइट में भी उनको लेके जा सकते हैं, या एक फॉर्म आप फिलअप करवा सकते हैं स्टूडेंट से। और ये जो चीज़ें हैं मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, फॉर्म कैसे बनाना है वो आपको फेसबुक पे जब आप ऐड लॉन्च करेंगे उसमें मैंने डिटेल्स में दिया हुआ था, उस वीडियो में आप जाके चेक कर सकते हो। अगर आपको डायरेक्ट कॉल चाहिए यानी स्टूडेंट डायरेक्टली आपको कॉल करेगा तो यहाँ पे अगर क्लिक करता है इस फॉर्म में तो या इस Ad कैंपेन पे तो वो डायरेक्टली कॉल करेगा आपके फ़ोन नंबर पे। अगर आप Whatsapp नंबर दे देते हैं तो आपके पास डायरेक्टली Whatsapp नंबर आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको फोकस करना है कि ये जो कैंपेन आपको चलाना है वो है लीड्स के ऊपर आप फोकस करेंगे, लीड्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे और उसको ऊपर लेके जाएंगे और यहाँ पे फिर आपको डिसाइड करना है कि आपको Whatsapp मैसेज चाहिए, कॉल चाहिए, फॉर्म चाहिए। मैं यहाँ पे प्रेफर करता हूँ कि आप फॉर्म के माध्यम से कीजिए। फॉर्म के माध्यम में क्या होता है कि आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन मिल जाता है, उसी के साथ साथ आप प्री क्वालिफाई करते हो।
आप प्री क्वालिफाई करते हो अपने कस्टमर्स को। प्री क्वालिफाई मतलब ऐसा नहीं कि बहुत बार होगा कि आपने कॉल का दे दिया, बटन दबा दिया, उसने फोन करके बोला कौन है आप, क्या है, फिर आपको इरिटेशन होगा, टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि उसने ऐसे ही दबा दिया, बोला कि हाँ ऐड दिखा, दबा दिया, आप कौन है भाई, आपको रात को दो बजे तक भी गाली दे सकता है, क्योंकि मेरे साथ ऐसा हुआ है। तो यहाँ पे फॉर्म में क्या होता है कि अगर आप दे देते हैं कि कौन से क्लास का ट्यूशन है, कौन से सब्जेक्ट का ट्यूशन है, अगर आपको ऑफलाइन पढ़ना है, ऑनलाइन पढ़ना है, तो यहाँ पे उसको वो वॉलंटरीली उसको भर रहा है, ऐसा नहीं कि भर दिया भर दिया। पर इसमें नुकसान ही हो जाता है कि आपको ज़्यादा लीड नहीं मिलता है। फ़ायदा ही होता है कि आपको जो भी लीड मिलता है वो जेन्युइन होता है, कोई फेक फ्रॉड कुछ नहीं होता है, क्योंकि आप ये पूरा अपने तरीके से चला रहे हो। तो आप वहाँ पे प्री क्वालिफाई कर सकते हो और आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन भी मिल जाता है, नाम, नंबर, फ़ोन नंबर, वो प्री क्वालिफाई भी कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको जो फोकस करना है वो है लीड्स, यानी लीड्स पे फोकस करना है, फॉर्म पे फोकस करना है, और फिर इसी तरीके से आप अपने एड कैंपेन को चला सकते हैं। अगर आप ट्यूशन है, ट्रेनर, अगर आप दूसरे डोमेन के हैं, you can run any of these awareness campaigns, it's fine. But अगर आप ट्यूशन टीचर हैं, अगर आप कोचिंग चलाते हैं, अगर आप इंस्टीट्यूट चलाते हैं, स्कूल चलाते हैं, कॉलेज चलाते हैं, ट्रेनर हैं, कोर्सेज सेल करना चाहते हैं, अपने ऑफलाइन ऑनलाइन क्लासेस को भरना चाहते हैं, then this is a very good option for you to get students online.